Friends, I am Mankit. स्वागत है आपका अपने youtube channel mankit72 a way to success पर। फ्रेंड्स, आप सभी के लिए एक बड़ी अपडेट है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक में शेयर कर लेना और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना भाई। वहाँ पर ये अपडेट मैंने तीन दिन पहले ही प्रोवाइड कर दी थी। तीन दिन पहले आपको बता दिया था PST कब से है, ठीक है। तो Haryana police PST वाले भाई तैयार रहिए, दिखा देता हूँ कितनी तैयारियाँ हो चुकी है आपकी, ठीक है। आपके स्वागत के लिए तैयारियाँ हो चुकी है पंचकूला में। तो दिखा देता हूँ आपको PST के लिए और 3rd list के बारे में बताऊंगा कब से स्टार्ट होगी। और एक गलती है भाई, वो नहीं करनी है किसी को भी। एक ऐसी गलती जो आप में से किसी को भी नहीं करनी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो देखिए भाई, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 200 मीटर का साइन है, ऐसे आपको साइन मिलेंगे। ये वहाँ पर ही है, अभी पंचकूला का है ये, ठीक है। ऐसे आपको रोड के बीच में साइन मिलेंगे कि कितने कितने लिखा मिलेगा कि यहाँ पर कितना मीटर हो। ये रहा 900 मीटर, यहाँ पर आपको बीच में देखिए रोड के 900 मीटर लिखा हुआ दिख रहा होगा। उसके बाद ये ऐसे साइड में यहाँ पर है ना, जो ये देख लीजिए, यहाँ पर साइड में पोल लगाकर आपके लिए जाने का रास्ता बनाया जाएगा, रोड मतलब ब्लॉक कर दिया जाएगा दोनों साइड। और ये आप देख सकते हैं फिनिशिंग लाइन जो रहेगी आपकी, ठीक है। फिनिश का आपको पता चल जाएगा पहले ही इतनी दूर से, क्योंकि यहाँ वैसे भी है ना सभी के लिए तालियां बजाई जाती है, सबको थोड़ा सा मोटिवेट किया जाता है। जब 100-150 मीटर रह जाता है, 200 मीटर रह जाता है तो सभी को। और ये देखिए तैयारियां चल रही है, जहाँ बैठने का इंतजाम है। तो देखिए यहाँ पर आपके बैठने का इंतजाम भी किया जा रहा है, ठीक है। जहाँ से मतलब आपके जो वो आपकी चिप लगाई जाएगी ना, उसके लिए भी। और बता दूँ आपको, देखिए जो मेल के लिए है, मेल के लिए 2.5 किलोमीटर है 12 मिनट में, और 1 किलोमीटर फीमेल के लिए 6 मिनट में, और जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए 1 किलोमीटर 5 मिनट में। रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस मतलब एक चिप जिसको आप कह सकते हैं, ये आपके पैरों पर लगा दी जाएगी और इसी के साथ आपको भागना होगा, उसी में आपका सारा रिकॉर्ड हो जाएगा। ये नहीं है कि सभी को एक साथ भागना ज़रूरी है, वो उस चिप में ही आपका काउंट हो जाएगा, चाहे आप, क्योंकि सभी का इंडिविजुअली काउंट होगा, उस चिप में ही सबका डाटा सेव रहेगा। ओके, अब देखिए भाई आपको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। सबसे ज़रूरी चीज़ है आपके लिए ध्यान रखने के लिए वो है, जो साथी ये सोच रहे हैं ना कि अब्सेंट हो जाएंगे, अभी स्टार्टिंग में नहीं जाएंगे, बाद में नंबर आएगा, ठीक है। मेरे पास बहुतों के मैसेज भी आ चुके हैं, बहुतों के कमेंट्स भी आते हैं। पहली बात तो ये कि जो साथी सोच रहे हैं कि अब्सेंट हो जाएंगे और बाद में अब्सेंटी को बुलाया जाएगा, भाई जो आप सोच रहे हो ना वही HSSC भी सोच रहा है, ठीक है। ऐसा ना हो, क्योंकि उनकी मर्जी है वो दोबारा चांस दे या ना दे। आप ये सोच कर कि अभी अब्सेंट हो जाएं और फिर जब बुलाया जाएगा अब्सेंटीज को तब चले जाएंगे, ठीक है। ये वो काम मत कर देना जो B C A, B C B और ई डब्ल्यू एस वालों के साथ हुआ है, क्योंकि कहीं नहीं लिखा है कि आपको एब्सेंटी को मौका दिया जाएगा। अगर आप में से किसी ने गड़बड़ की तो आप लोग रिस्पॉन्सिबल होंगे, फिर ये मत कहना कि हमें पहले इन्फॉर्म नहीं किया था, ठीक है। किसी की मजबूरी होती है, वो परमिशन पहले ही लेते हैं HSSC से, वो अलग बात है, ठीक है। उस दिन कोई सेम डे कुछ ज़्यादा ही अर्जेंट होता है या कुछ और, वो भी अगर 2 दिन होता है पी, पी, PST, 2 या 3 दिन तो हो सकता है वो भी, ठीक है।
लेकिन अगर आप एब्सेंट रहकर ये सोच रहे हो कि बाद में ट्राई कर लेंगे तो भरोसा नहीं है कि आपको चांस मिलेगा या नहीं, इस भरोसे मत रहना, पहले ही बता रहा हूँ, क्योंकि HSSC वहाँ पर सही होगी, बाध्य नहीं है HSSC इसके लिए कि आपको दोबारा चांस दिया जाए। ये बात अभी कह रहा हूँ क्योंकि बहुत साथियों ने ये बात बोली थी, तो मैं पहले इन्फॉर्म कर रहा हूँ, कभी बाद में पछताओ। अब दूसरी बात भाई, एक दिन पहले भाई रनिंग छोड़ देना, जो मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस है, जितना मैंने औरों से भी पता किया है, एक दिन पहले भाई रनिंग छोड़ देना, that will be good for you, okay. दूसरा, जो साथी देखिए अभी 3rd list की और बात थी, वो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि 3rd list भी लगेगी क्योंकि PST में बहुत बच्चे फेल होने वाले हैं। मैं ऐसे नहीं कह रहा क्योंकि प-, तैयारी नहीं कर रखी अभी भी बहुत सारे साथियों ने, ठीक है, आपको वहाँ देखने को मिलेगा। और कुछ गर्मी भी ज़्यादा है, हुमस बहुत ज़्यादा हो रखी है, अब किस किस के डिस्ट्रिक्ट में है नहीं है वो कमेंट सेक्शन में बता देना, जिसकी वजह से मॉर्निंग में भी बहुत सारे बच्चे जा ही नहीं पाते हैं। अगर वहाँ पर भी सेम एनवायरनमेंट हुआ ना, ठीक है, ये बहुत कुछ डिपेंड करेगा, ध्यान रखना, अगर वहाँ पर भी सेम एनवायरनमेंट हुआ तो गड़बड़ हो सकती है भाई बच्चों के साथ, ठीक है, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ, ठीक है। दूसरा भाई सबसे बड़ी बात कि इसमें है ना PST में एडवांस में बता रहा हूँ, बहुत बच्चे ऐसे हैं जो डिस्क्वालीफाई होंगे, ठीक है। तो जिनका अब थोड़ा सा भी कम स्कोर है वो अपनी पहले से ही भाई फिजिकल की तैयारी रखना, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ वरना ऐसा ना हो कि आप भी फिजिकल में रह जाओ फिर, ठीक है। और सबसे पहले तो भाई यही है कि वहाँ पर ज़्यादा गर्मी ना हो उस समय और मैक्सिमम बच्चों का क्लियर हो जाए, क्योंकि वो भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है भाई, जिन्होंने मेहनत कर रखी है, सारी चीज़ें स्कोर लिया है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और तै-, बता देता हूं कि PST जो है वो 1 तारीख से स्टार्ट होने के चांसेस है, मतलब 1 से 3 के बीच में आपके PST start हो जाएंगे। नोटिस आज या कल में देखने को आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।